Hey guys, this is me Prerna Sharma, your host, your दोस्त and welcome to my channel. So guys, आज हम बनाने जा रहे हैं फलाहारी Sabudana Khichdi जो कि बहुत ही यमी होती है, बहुत ही टेम्पटिंग होती है। और मैं आपको दो तरह से बताना सिखाऊँगी खिचड़ी किस तरह से बनाई जाती है। तो one of the way today we I am going to share with you guys. तो चलिए without wasting our time will start our today's recipe. So guys, यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन, उस पर मैंने यहाँ पे डाला है एक बड़ा टेबल स्पून ऑयल और जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे ज़ीरा। सो गाइस, हमारा तेल हो गया है गर्म। यहाँ पे मैंने डाला है one and half tablespoon of ज़ीरा और जैसे ही हमारा ज़ीरा अच्छे से गर्म हो जाएगा हम उसमें ऐड कर देंगे कड़ी पत्ता और साथ ही में मैंने यहाँ पे ऐड किए हैं four medium size of tomato जो कि मैंने फाइनली चॉप करके लिए हैं। सो गाइज़, इसको अब हम थोड़ा सा मिक्स दे देंगे और इसको लिड लगा के इसको तीन से चार मिनट तक हम इसको पकने देंगे। यहाँ पे अप्रॉक्स फोर मिनट मुझे हो गए हैं पकाते हुए टमाटर और हमारे टमाटर जो हैं थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे सॉल्ट। यहाँ पे मैं सेंधा नमक यूज़ कर रही हूँ जो कि व्रत में यूज़ किया जाता है। साथ ही में मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्चें ली हैं जो कि फाइनली चॉप कर लिए हैं ताकि इसमें टेस्ट अच्छे से आए। साथ ही में मैंने यहाँ पे ऐड किया है टू टेबल स्पून ऑफ काली मिर्च का पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर और उसको मिक्स करने के बाद इसको वापस से हम कवर कर देंगे और दो मिनट के लिए इसको पकने देंगे। सो गाइस, यहाँ पे मैंने लिया है थ्री फोर्थ बोल ऑफ साबूदाना। ये जो बोल आपको दिख रहा है वही साइज़ का मैंने लिया है क्योंकि ये साबूदाना थोड़ा फूलता भी है तो हम इसको फुल ले लेंगे तो ये ओवरफ्लो हो जाएगा। सो गाइस, इसको अच्छे से वॉश कर लिया था मैंने तीन से चार पानी इसके निकाल के अच्छे से। उसके बाद इसको मैंने करीबन थ्री टू फोर आवर्स के लिए सोक करके रखा और अच्छे से, जैसा कि आप सब लोग देख सकते हैं, साबूदाना हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और अच्छे से रेडी है। सो गाइस, अब हमें ये साबूदाना हमारा जो है, हमारा जो टमाटर का ग्रेवी हमने तैयार किया है जो, उसमें हम इसको ऐड कर देंगे और धीरे धीरे उसको ऐड करेंगे हम ग्रेजुअली। और साथ ही सो गाइज़, अब इसको मिक्स करने के बाद यहाँ पे हम इसमें ऐड कर देंगे पोटैटोज़। तो मैंने यहाँ पे बॉयल पोटैटोज़ लिए हैं और आप चाहें तो अगर बॉयल पोटैटो नहीं लेना है, आपको कच्चे आलू लेना है तो आप पहले आलू को सिजा के और बाद में इसमें टमाटर ऐड करके इसका ग्रेवी बना सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पे ली है मूंगफली जो कि मैंने अच्छे से रोस्ट कर ली थी और उसका थोड़ा सा दरदरा पाउडर बोलो या आप थोड़ा सा कूट के मैंने उसको लिया है। तो मैंने यहाँ पे करीबन हाफ बोल मैंने मूंगफली ली है। साथ ही मैंने यहाँ पे इसमें ऐड किया है ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स देने के बाद इसको हमें कवर करना है और उसके बाद इसको तीन से चार मिनट के लिए इसको पकने देना है।
सो गाइज़ यहाँ पे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है one and half lemon juice, नींबू का रस मैंने इसमें डाला है। उसके बाद थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे कोरिएंडर लीव्स चॉप करके और इसको हम अच्छा सा टॉस देंगे और उसके बाद थोड़ा सा घी इसमें डालेंगे। इट्स टोटली ऑप्शनल, आपको अगर डालना है, आप यूज़ करना चाहते हैं घी ऊपर से तो आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून घर का बना हुआ देसी घी इसमें डाला है। And we are good to go. चलिए कर लेते हैं हमारी प्लेटिंग की तैयारी। सो, अब हम तैयार करते हैं हमारी प्लेटिंग और यहाँ पे आप सब देख सकते हैं गाइस हमारी प्लेटिंग हो चुकी है, हमारा साबूदाना बन के बिल्कुल रेडी है। मैंने इसको सर्व किया है यहाँ पे फ्रूट रायता के साथ। मैंने जो ये रायता बना है उसमें मैंने डाले हैं थोड़े से एप्पल और थोड़े से पोमोग्रेनेट, साथ ही में मैंने उसमें ऐड किया है सेंधा नमक और ब्लैक पेपर और उसको मैंने गार्निश किया है कोरिएंडर लीफ के साथ। सिमिलरली मैंने साबूदाने पे भी थोड़े से पोमोग्रेनेट डाले हैं क्योंकि खट्टा मीठा नींबू का रस भी इसके अंदर है और अगर नींबू के रस के साथ थोड़ा सा हमारा साबूदाने के साथ हमारा पोमोग्रेनेट भी हम थोड़ा सा जाएगा तो बहुत खट्टा मीठा सा टेस्ट आएगा, बहुत टैंगी सा टेस्ट आएगा जो कि उसके टेस्ट को काफ़ी इन्हेंस कर देगा। So this is all about today's recipe. ये था हमारा आज का नवरात्रि का पहला डिश जो कि था बहुत ही यूनिक सा Sabudana Khichdi. और डेफिनेटली मैं आपके साथ दूसरा टाइप मतलब दूसरे और किस तरह से साबूदाना हम बना सकते हैं वो भी आपको मैं शेयर करने वाली हूँ। तो बस इसी तरह से व्रत करते रहिए। व्रत के फलाहार में नए नए डिश आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो एंजॉय करते रहिए, ट्राई करते रहिए, बनाते रहिए, अपनी फैमिली को खिलाते रहिए। और गाइज़ अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे videos को लाइक कर लीजिए और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ मेरा लिंक शेयर करिए और मेरी इस प्यारी सी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो मिलती हूँ आपको मैं मेरे नए नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.